इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है a ball is released from height h and after falling freely it rebounds and reaches height h by two. Find the correct velocity versus height graph. Generally हमने वेलोसिटी वर्सेस टाइम रिलेशनशिप तो देखी है, v equals to u plus A T, मतलब टाइम और वेलोसिटी में लीनियर रिलेशनशिप होता है। वेलोसिटी की पावर भी वन, टाइम की पावर भी वन, वहाँ पे लीनियर ग्राफ चला करते हैं जनरली। पैराबोलिक पाथ अगर बनता है तो वो एक्सट्रीम कंडीशन में बनता है। यहाँ पर जो आपको रिलेशनशिप दिया हुआ है इस ग्राफ में, प्रॉब्लम ये हो गई है, वो आपको वेलोसिटी वर्सेस हाइट रिलेशनशिप दे दिया है। वेलोसिटी मतलब वेलोसिटी की डायमेंशन मीटर पर सेकंड, मतलब वेलोसिटी की unit metre per second versus metre वाला रिलेशनशिप दे दिया है। तो हमें वो इक्वेशन पता होनी चाहिए जिसमें वेलोसिटी को डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट से रिलेट करवा रहे हो। तो हमने वो क्वेश्चन, मतलब वो रिलेशनशिप लिखा, v square equals to U square plus two A S. ये वो रिलेशनशिप है जिसमें वेलोसिटी को डिस्प्लेसमेंट से, वेलोसिटी को डिस्प्लेसमेंट से रिलेट करा रहे हैं। वेलोसिटी की पावर टू है और डिस्प्लेसमेंट की पावर वन है। जब इस टाइप का रिलेशनशिप होता है, जब एक टर्म पे पावर स्क्वायर हो, एक पे वन हो, तो पैराबोलिक रिलेशनशिप बनता है, ना कि लीनियर। तो यहाँ पर जो भी ग्राफ दे रखे हैं उसमें ऐसा ग्राफ जो लीनियर रिलेशनशिप बना रहा हो, लीनियर रिलेशनशिप वाला ग्राफ तो सिंपली रॉन्ग हो जाएगा, मतलब जो ए वाला ग्राफ है वो हो जाएगा रॉन्ग, क्योंकि उसमें लीनियर रिलेशनशिप बन रहा है, तो ये तो हो गया रॉन्ग दिखते ही। अब बचे हमारे पास थ्री ग्राफ्स। तो सबसे पहले हमने देखा कि इस चीज़ को एनालाइज करा, अभी तक तो एनालाइज ही नहीं करा है, अभी वैसे ही गलत हो गया, क्योंकि हमने देखा velocity versus velocity versus displacement या हाइट वाला ग्राफ है। अब हम एनालाइज करना स्टार्ट करते हैं इस पूरी चीज़ को। क्या हुआ कि एक बॉल को आपने ड्रॉप किया, यहाँ पे एक बॉल थी, इस बॉल को आपने ड्रॉप किया, ये बॉल नीचे गिर रही है। जब ये बॉल नीचे गिर रही है और आपने ड्रॉप किया था, मतलब इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, ज़ीरो, ज़ीरो से आपने ड्रॉप किया था, लेकिन जब ये ड्रॉप हो रही है तो इसकी वेलोसिटी बढ़ती जा रही है। एक्सेलरेशन क्योंकि कैसा लग रहा है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन नीचे की तरफ है, और इसकी वेलोसिटी भी कैसे बढ़ती जा रही है, नीचे ही बढ़ती जा रही है। मतलब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन इसकी वेलोसिटी को सपोर्ट कर रहा है, मतलब वेलोसिटी इंक्रीज कराएगा, वेलोसिटी इंक्रीज कराएगा मतलब सपोर्ट कर रहा है, एक्सेलरेटेड मोशन है। तो एक्सेलरेटेड मोशन वाला जो ग्राफ बनता है वो स्माइलिंग पैराबोला बनता है। स्माइलिंग, ये, ये जो स्माइल आ रही है, ये तो रोने वाला पैराबोला हो गया, स्माइलिंग थोड़ी है, ये स्माइलिंग है और यहाँ पर भी स्माइलिंग है। अब हम देखेंगे कैसे।
ये दोनों हो सकते हैं, ये वाला अगेन क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, स्माइलिंग पैराबोला ये बन रहा है और एक ये वाला बन रहा है। अब हम समझना चालू करते हैं कैसे। इस लाइन पे यहाँ पे जब हाइट एच है, जब हाइट एच थी, आपने कितनी हाइट से इसको ड्रॉप किया है, एच हाइट से इसको ड्रॉप किया है, यहाँ पे हाइट है एच। जब एच हाइट से ड्रॉप किया तो उसकी स्पीड या वेलोसिटी क्या होनी चाहिए थी, ज़ीरो। यहाँ देखते हैं जब हाइट एच है तब उसकी स्पीड कितनी है, स्पीड वाले लाइन के लिए यहाँ आए स्पीड ज़ीरो है। अगर ऊपर होती तो पॉजिटिव स्पीड होती, नीचे होती तो नेगेटिव स्पीड होती, तो स्पीड ज़ीरो है। जैसे जैसे हाइट रिड्यूस होने लगेगी, मतलब वो डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करता चला जाएगा, जैसे जैसे हाइट रिड्यूस होती चलेगी वैसे वैसे उसकी स्पीड नेगेटिव में इंक्रीज होती चली जाएगी और टकराने से जस्ट पहले तक वो जितनी वेलोसिटी या स्पीड अचीव कर लेगा वो उसकी उस नेगेटिव डायरेक्शन की मैक्सिमम वेलोसिटी होगी। यहाँ पे हम देख सकते हैं इसके बाद वो और आगे नहीं बढ़ा। ये जो पॉइंट है जहाँ पे उसने वेलोसिटी अचीव करी है, ये मैक्सिमम वेलोसिटी अचीव करी है नीचे की डायरेक्शन में। यहाँ तक हमें समझ में आया ग्राफ। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही वो टकराएगी बॉल, जैसे ही बॉल टकराएगी, टकराती है वेट तो नहीं करेगी कि अब मुझे ऊपर जाना है, टाइम लेगी, ऐसा नहीं होगा। टकराते ही वो ऊपर जाने की कंडीशन में होगी। जैसे ही वो टकराएगी, टकराते ही ऊपर जाने की कंडीशन में होगी, आपने नहीं फेंका, अपने आप वो ऊपर जाएगी, मतलब टकराते ही उसके पास इनिशियल वेलोसिटी होगी, इनिशियल वेलोसिटी होगी। और वो कहाँ से आई, यहाँ की पूरी पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में बदली, वो टकराई, देन पोटेंशियल अगेन वापस किस में बदली, काइनेटिक एनर्जी में बदली। अब इसमें बहुत सारे केसेस लगते हैं कि कॉलिजन इलास्टिक हुआ है या इन इलास्टिक हुआ है। अगर प्योर इलास्टिक कॉलिजन हुआ होता तो एच हाइट से गिरने पे ये अगेन एच हाइट पे ही रीच करती, और अगेन एच हाइट पे अगर इसको रीच करना होता तो ये उतनी ही वेलोसिटी से चल जाती वापस के वापस। अब क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये एच बाई टू हाइट तक ही गई है, एच बाई टू हाइट तक ही गई है, मतलब इतनी ही हाइट पे ये गई है यहाँ तक एच बाई टू पे, मतलब ये बहुत ज़्यादा वेलोसिटी से थोड़ी गई होगी जितने से टकराई थी, कुछ ना कुछ एनर्जी का लॉस हो गया, साउंड वगैरह किसी में भी हुआ तो पूरी वेलोसिटी से नहीं गई है ये, थोड़ी कम वेलोसिटी से गई है, आधी वेलोसिटी से गई है, इसलिए आधी हाइट पे पहुंच पाई है। तो ये पूरी वेलोसिटी एच हाइट वाली और ये आधी velocity H by two height के लिए। अब ये जो वेलोसिटी है, जब आपने नीचे वाली वेलोसिटी को नेगेटिव लिया था तो ऊपर वाली वेलोसिटी को आपको क्या लेना पड़ेगा, पॉजिटिव लेना पड़ेगा, इसलिए ऊपर वाली वेलोसिटी कैसे लिए, पॉजिटिव लिए। और जैसे जैसे ये ऊपर रीच करती जाएगी, H by two height complete करती चली जाएगी, वैसे वैसे इसकी वेलोसिटी क्या होने लगेगी, ज़ीरो की तरफ बढ़ने लगेगी। और जैसे जैसे इसकी हाइट एच बाई टू के करीब पहुंचेगी, वेलोसिटी कितनी हो जाएगी यहाँ पर, इसकी वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगी। तो ये ग्राफ सबसे ज़्यादा करेक्ट है।